हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गोभी के चिली, gobi Chilli, जो बहुत ही टेस्टी होती है, क्रिस्पी होती है और खाने में लाजवाब। तो मैंने यहाँ पे देखिए एक केजी गोभी ले लिया है, इसे धो करके अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में मैंने काटा है देखिए। और इसकी जो डंडी है ना, उसे दो तीन बार हम काट लेंगे, एक बार नहीं काटेंगे, उसको बीच में हल्का सा कट लगा देंगे। फिर यहाँ पे मैंने maida ले लिया है तीन बड़े चम्मच, और फिर यहीं पे डालेंगे हम, फिर यहीं पे डालेंगे cornflour powder दो बड़े चम्मच। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने गोभी को उबाला नहीं है, ऐसे ही बना रहे हैं, क्योंकि उबालने से ना ज़्यादा ये सॉफ्ट हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पाउडर लिया है दो चम्मच। फिर यहीं पे kashmiri red chilli powder लिया है एक चम्मच, आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है तीन बड़े चम्मच। और मैंने ना इसमें लाल मिर्ची भी पीसी है, इसीलिए ये रेड दिख रहा है। और यहीं स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। मुझे ना ये कम लग रहा था थोड़ा सा, तो मैंने maida थोड़ा सा डाला है दो चम्मच, और मिर्ची डाली है रेड चिली मिर्ची कुटी हुई एक चम्मच। अब इसे ना हम मिला लेंगे। जब हमें पानी का ज़रूरत पड़ेगा तो इसे हम छींटे मार करके इसे मिलाएंगे। बहुत हल्का पानी इसमें डालेंगे हम। बस इसको पाउडर को ना, सारे पाउडर को लपेट देना है अच्छे से गोभी के ऊपर, ज़्यादा गीला नहीं करना है हमें इसे। देखिए इस तरह से हम इसे पूरा मिला लेंगे। मैंने यहाँ पे देखिए ज़्यादा पानी का यूज नहीं किया है। और ये जो छोटी-छोटी गोभी मैंने काटी है ना, तो ये तलने के टाइम बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। मैंने यहाँ पे दो से तीन कप डीप फ्राई करने के लिए कुकिंग ऑयल ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ गोभी को। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे।
फ्रेंड्स, इसे हम ना एक एक करके ही डालेंगे गोभी को, ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना।
और इसे एक मिनट तक ना ऐसे फ्राई करेंगे, इसको टच नहीं करेंगे। और देखिए हल्का सा ये जब भूरा हो गया है तो तेल को चारों तरफ से मिला लेंगे और इसे पलट देंगे। पलट उलट पुलट करके फ्रेंड्स इसे हम दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे, हल्का इसे ब्राउन करेंगे। और देखिए कितने ही अच्छे से ये चिपका नहीं, कढ़ाई में अच्छे से निकल गया है। कढ़ाई को हमेशा गरम करके ही इस गोभी को डालेंगे।
तो ये चिपकेगी नहीं। और देखिए यहाँ पे हल्का ब्राउन हो गया है, अच्छे से ब्राउन हो गया है तो इसे हम निकालेंगे। और देखिए कितना क्रिस्पी दिख रही है ये गोभी हमारी, देख रहे हैं ना। ये आप ऐसे भी खा सकते हैं इसे पकौड़े के जैसे, शाम के स्नैक्स के रूप में चाय के साथ। और देखिए मैं यहीं पे सेकंड बैच भी डाल रही हूँ। इसे भी हम एक मिनट तक छोड़ देंगे, फिर इसे उलट पुलट करके दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। मीडियम टू लो रहेगा हमारा गैस का फ्लेम इस समय। और देखिए कितनी ही क्रिस्पी दिख रही है ये। फ्रेंड्स, gobi Chilli बनाना बहुत ही आसान है और आराम से ये बन भी जाता है घरों में। फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे एक बार ज़रूर बना करके देखें। देखिए कितनी कुरकुरी दिख रही है गोभी। अब यहाँ पे देखिए तेल को मैंने कम कर दिया है, दो बड़े चम्मच मैंने तेल लिया है। और यहीं पे डालेंगे कटा हुआ चार से पाँच हरी मिर्ची और फिर यहीं पे डालेंगे हम गाजर छोटे-छोटे टुकड़ों में कटे हुए, एक मैंने काटा है गाजर। फिर यहीं पे एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज काटा है, उसे भी डाल देंगे और इसे फ्राई करेंगे एक मिनट तक। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रहेगा यहाँ पर। और देखिए फिर ये यहाँ पे डाल रही हूँ मैं एक शिमला मिर्च कटी हुई छोटे-छोटे टुकड़ों में, इसे भी हम हाफ मिनट तक फ्राई करेंगे। और यहीं पे मैंने काली मिर्च पाउडर डाला एक चम्मच और तीन चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। और यहीं पे डालूँगी मैं डार्क सोया सॉस दो चम्मच। और फिर यहीं पे डालेंगे हम रेड चिली सॉस दो चम्मच। फिर यहीं पे डालेंगे हम ग्रीन चिली सॉस दो चम्मच और टमाटो केचप डालेंगे हम दो चम्मच। आप अपने अनुसार कम और ज़्यादा कर सकती हैं। और यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, याद रखिएगा नमक सब्जी में भी है, गोभी में भी है, तो कम डालेंगे। और यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर वाटर हाफ कप डाला है और इसे फ्राई करेंगे एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। और यहीं पे रेड चिली पाउडर डाला है, kashmiri red chilli powder डाला है एक चम्मच और इसे मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट तक पकाएंगे इस ग्रेवी को।
आप अपने अनुसार इसको गाढ़ा या पतला कर सकती हैं, आपको जैसी ग्रेवी रखनी है उसके अनुसार। लेकिन गोभी की ग्रेवी जो होती है ना चिली गोभी की, वो थोड़ी सी ड्राई ही रखे तो अच्छी लगती है। और यहाँ मैं एक मुट्ठी डाल रही हूँ कटी हुई धनिया पत्ती। आप प्याज पत्ता का भी यूज कर सकती हैं, मेरे पास ख़त्म हो गया था। और देखिए इस टाइप से बन गई है ग्रेवी। तो यहीं पे हम डालेंगे फ्राई किया हुआ गोभी को और इसे मिला लेंगे हम एक मिनट तक। और देखिए कितना ही टेस्टी यम्मी हमारा चिली गोभी तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, इसे आप रोटी नान के साथ खा सकते हैं और स्टार्टर के रूप में भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया।